Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे Bharwa bhindi. Bharwa bhindi को हम कई तरीके से बना सकते हैं। सादा मसाला बनाकर, मसाले में बेसन डालकर, मसाले में पनीर या आलू मिलाकर, प्याज लहसुन भूनकर भी हम मसाला बना सकते हैं। तो चलिए आज हम सादा मसाला वाली भिंडी बनाएंगे। ये मैंने भिंडी ली है, इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और इसको पोंछ लिया है। तो हम पूरी भिंडी नहीं बनाएंगे, आठ दस भिंडी बनाएंगे। इसमें से नरम नरम भिंडी मैंने छांट ली है। तो इसके हम दोनों कॉर्नर्स कट करेंगे और बीच में से हम एक चीरा लगा देंगे। तो इस तरह से आप इसको आगे पीछे का कॉर्नर भी काट लीजिए और बीच में से एक चीरा लगा दीजिए। तो इस तरह से हम भिंडी को कट करेंगे। तो मैं सारी भिंडी इस तरह से कट कर ली है। तो देखिए मैं इतनी दस बारह भिंडी लेकर ही बनाऊंगी। तो अब हम क्या करेंगे, एक मसाला तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले हम आधा छोटी चम्मच हल्दी लेंगे। उसके बाद हम लेंगे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर। उसके बाद हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, गरम मसाला वन फोर टीस्पून। और इसके बाद हम एक मसाला डालेंगे जो कि है भरवा मसाला। इसमें सौंफ, कलौंजी, मेथी और अमचूर सब मिलाकर मैंने इसको भूनकर पीस लिया था। तो इस मसाले को डालने से भरवा सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और मैंने इसमें थोड़ा सा तेल भी दो तीन ड्रॉप डाल दिया है। और अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब इस पॉइंट पे आप इसमें बेसन भी डाल सकते थे, लेकिन मैंने बेसन डाला नहीं क्योंकि जो भरवा मसाला यूज़ किया है वो बहुत टेस्टी है। इसमें मैंने थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक मिलाया है। तो इस तरह से आप नमक मिला लीजिए। और अब हम इसे भिंडी में भरेंगे। तो इस तरह से आप एक एक करके सारी भिंडी भर लीजिए। भरवा मसाला मैं आपको बता देती हूँ कैसे बनाना है। तो इस तरह से देखिए भिंडी भरेंगे हम, अच्छे से प्रेस करके भर दीजिए। तो ये भिंडी मैंने भरी है। भिंडी को आप अंदर से चेक भी कर लीजिए, कई बार है ना कीड़ा वगैरह रहता है उसमें, तो हमेशा भिंडी को खोलकर अंदर से चेक कर लेना चाहिए। तो ये देखिए भिंडी मैंने भर दी है। तो सारी भिंडियाँ भर गई हैं, एक और बची है वो मैं भर देती हूँ। तो अब हम इसे आगे का प्रोसेस बताते हैं क्या करना है। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है। इसमें मैं डालूँगी तेल।
तो मैंने इसमें डेढ़ टेबल स्पून तेल डाला है और ये गरम जब हो जाएगा तो इसमें राई जीरा कुछ भी नहीं डालना है, डायरेक्ट भिंडी को छौंक देना है। तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, comment बॉक्स में लिखकर बताइए आपको ये recipe कैसी लगी। तो मैं बता रही थी कि भरवा मसाला कैसे बनाया जाता है। थोड़ी सी सौंफ लीजिए, थोड़ी सी कलौंजी लीजिए, थोड़ी सी मेथी लीजिए और खड़ा धनिया लीजिए और उसको ज़रा से तेल में भून लीजिए। उसके बाद में उसको पीस लेंगे मिक्सी में और उसमें अमचूर पाउडर या इमली मिला देंगे। तो ये कोई भी स्टफ सब्जी बनाओ आप उसमें ये मसाला थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो मैंने इसको ढक दिया था भिंडी को दो तीन मिनट के लिए और वापस मैं इसको खोल लेती हूँ और फिर इसे वापस ढक देती हूँ। ये बहुत जल्दी हो जाती है और क्रिस्पी सी बन जाती है। भरवा तो रहती है पर हल्की सी क्रिस्पी भी रहती है। तो देखिए फिर मैंने तीन मिनट चार मिनट बाद खोला है इसको। तो इस तरह से मैं इसको चला रही हूँ। तो ये देखिए कितनी अच्छी भिंडी बनी है और एकदम गल भी गई है ये। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप इसे रोटी, पराठा, दाल चावल के साथ कैसे भी खा सकते हैं। इस भिंडी की विशेषता ये रहती है जल्दी ख़राब भी नहीं होती। और भरवा सब्जियां सबको बहुत पसंद आती हैं। सूखी सब्जियों में भरवा सब्जी का अपना एक अलग ही जायका रहता है। तो ये देखिए बनकर एकदम तैयार हो गई है। तो अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई recipe के साथ। Thank you so much.